दोस्तों तो दोस्तों स्वागत है हमारे YouTube चैनल Jilshad Damroat में। यार दोस्तों आज हम आपको बताने वाले फ्रेंड जो आपका व्हाट्सअप का यानी कि कोई आपका नोटिफिकेशन होता है, चाहे दोस्तों आपका कोई मैसेज है, वो आपकी जो lock screen होती है उस पर दोस्तों शो नहीं कर रहा है, ये प्रॉब्लम आ रही है। आप दोस्तों उसको जो है कि शो करना चाहते हो जो अपनी lock screen है उस पर, तो दोस्तों आप किस तरीके से उसको शो कर सकते हो, आइए दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको कंप्लीट बताते हैं कि किस तरीके से आप जो आपका व्हाट्सअप का नोटिफिकेशन है, चाहे दोस्तों मैसेज है, उसको दोस्तों आप lock screen पर शो करना चाहते हैं। तो चलिए दोस्तों बिना देर की वीडियो करते हैं स्टार्ट, चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर एंड वहीं से आपको कंप्लीट बताते हैं कि किस तरीके से आप उसको शो कर सकते हैं।
तो इसके लिए दोस्तों आपको जो है कि सिंपली जो अपना व्हाट्सअप है, मैं आपको सिंपली अपना व्हाट्सअप दिखा देता हूँ।
तो let's
तो मेरा दोस्तों यहाँ पर जो व्हाट्सअप है वो ओपन हो चुका है। तो यहाँ पर दोस्तों जैसे ही मैं यहाँ पर कोई मैसेज सेंड करता हूँ तो यहाँ पर दोस्तों मैसेज यहाँ पर हमें आ तो जाता है, लेकिन दोस्तों जो हमारा मैसेज है वो दोस्तों lock screen पर शो नहीं करता। तो इसके लिए दोस्तों यदि आपके मोबाइल फ़ोन है उसमें दोस्तों यहाँ पर लॉक लगा हुआ है, यानी कि दोस्तों आपकी जो यहाँ पर जो ये होता है व्हाट्सअप, इस पर दोस्तों यदि लॉक लगा हुआ है तो आपको सिंपली सेटिंग पर आ जाना है। सेटिंग पर आने के बाद दोस्तों आपको प्राइवेसी पर आ जाना है। प्राइवेसी पर आने के बाद सबसे नीचे आपको दोस्तों यहाँ पर, तो ये मेरा मोबाइल फ़ोन है, इसमें दोस्तों फिंगरप्रिंट लॉक नहीं है। यदि दोस्तों आपके मोबाइल में फिंगरप्रिंट लॉक है तो यहाँ से दोस्तों आपके जो मोबाइल फ़ोन है उसमें ये इस जगह पर दोस्तों आपको जो है कि फिंगरप्रिंट लॉक आ जाएगा। तो आपको दोस्तों उसको यहाँ से डिसेबल कर देना है, ताकि दोस्तों आपका जो कोई भी मैसेज आए तो वो दोस्तों आपकी जो lock screen है उस पर शो कर जाए। तो यदि दोस्तों ये प्रॉब्लम आप यहाँ पर दोस्तों मेरे मोबाइल फ़ोन में ये भी नहीं है कि दोस्तों मेरा यहाँ पर जो है कि यानी कि फिंगरप्रिंट लॉक नहीं है, तो इसके लिए दोस्तों मुझे सिंपली सेटिंग पर आना होगा। तो सेटिंग पर जैसे ही दोस्तों मैं आऊँगा तो यहाँ पर आपको आ जाना है ऐप्स पर। तो यहाँ दोस्तों ऐप्स है, तो यहाँ यदि आपके मोबाइल फ़ोन है उसमें दोस्तों यानी कि ऐप लॉक लगा हुआ है तो दोस्तों आपको यहाँ से अपना जो ऐप लॉक है उसको दोस्तों यहाँ से आपको डिसेबल कर देना। लेकिन दोस्तों मेरे यहाँ पर ऐप लॉक नहीं लगा हुआ है तो मैं दोस्तों यहाँ पर डिसेबल किस चीज़ को करूँगा। तो यहाँ पर भी दोस्तों मेरा यानी कि ऐप यहाँ पर लॉक भी नहीं लगा हुआ है, तो इसके लिए दोस्तों मुझे आना है मैनेज ऐप्स पर। तो दोस्तों मैं आ जाता हूँ मैनेज ऐप्स पर। तो मैनेज ऐप्स पर आने के बाद दोस्तों आपके यहाँ पर जो है कि जितने भी आपके ऐप्स हैं वो दोस्तों आपके सामने ओपन हो जाएंगे। तो यहाँ पर मैं दोस्तों सर्च ऐप पर कर लेता हूँ सर्च, यहाँ पर व्हाट्सअप कर लेता हूँ दोस्तों। यहाँ पर व्हाट्सअप आ चुका है दोस्तों अपना। तो मैं दोस्तों यहाँ पर इसमें यहाँ पर देख लेता हूँ सबसे पहले, तो यहाँ इसकी जो परमिशन है उसको देख लेता हूँ दोस्तों। परमिशन, तो परमिशन लगभग दोस्तों यहाँ पर ऑलरेडी हमारी वो है। एंड यहाँ पर जो नोटिफिकेशंस हैं वो भी दोस्तों यस है। आ, दोस्तों यहाँ पर आ, सब कुछ यहाँ पर ओके है, लेकिन दोस्तों फिर भी हमारा जो नोटिफिकेशन है यानी कि व्हाट्सअप का, वो दोस्तों lock screen पर शो नहीं कर रहा है। तो इसके लिए दोस्तों फिर से मुझे सेटिंग्स पर आना होगा। सेटिंग पर आने के बाद दोस्तों यहाँ एक यहाँ एक ऑप्शन है दोस्तों रेडमी के मोबाइल फ़ोन में नोटिफिकेशन एंड कंट्रोल सेंटर, तो इस पर आ जाना है। फिर से दोस्तों यहाँ एक ऑप्शन है lock screen, तो फिर से मैं दोस्तों यहाँ पर lock screen पर आ जाता हूँ। lock screen पर आने के बाद दोस्तों यहाँ हमारे जो ऐप्स हैं वो दोस्तों यहाँ पर जो है कि उनका जो lock screen notification है वो दोस्तों यहाँ पर जो है कि सभी शो कर जाएंगे। तो मैं दोस्तों यहाँ पर अपना व्हाट्सअप देख लेता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पर जो हमारा व्हाट्सअप का टॉगल बटन है यानी कि lock screen का, ये इसको दोस्तों यहाँ पर इसको यानी कि डिसेबल कर रखा है। तो मैं दोस्तों इसको इनेबल कर देता हूँ। इनेबल दोस्तों करने के बाद अब दोस्तों हमारा कोई भी यहाँ पर जो है कि नोटिफिकेशन आएगा तो यहाँ से दोस्तों आपको जो फॉर्मेट का ऑप्शन है इसको भी दोस्तों आपको यहाँ पर जो है कि शो नोटिफिकेशन एंड कंटेंट पर कर देना है क्लिक। एंड अब दोस्तों हमारा कोई भी यहाँ पर नोटिफिकेशन आएगा lock screen पर तो दोस्तों आप उसको इजीली देख सकते हो। तो ये दोस्तों हमारे मोबाइल फ़ोन में प्रॉब्लम थी कि हमारा जो है कि व्हाट्सअप का जो नोटिफिकेशन था वो दोस्तों lock screen पर शो नहीं कर रहा था। तो अब दोस्तों आपका जो lock screen पर व्हाट्सअप की प्रॉब्लम है वो दोस्तों सॉल्व हो जाएगी। तो आपको दोस्तों इन सभी सेटिंग्स को करने के बाद आपको अपना मोबाइल फ़ोन एक बार रिपोर्ट कर लेना है एंड दोस्तों आपका जो प्रॉब्लम है वो दोस्तों हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगी। तो आज की वीडियो में।